हेलो इस्ट्रेंज, वेलका मेक तो संजे सेस्ट लासेश, आज का मेरा ये वीडियो बैंकिंग अवेडिया स्रीज का थर्ड वीडियो है, आपने पहले दो वीडियो देखी लिए होंगे, अगर आपने अपी तक वह नहीं देखे हैं, तो उन दोनों वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के description box में डाल दूँगा, ठीक है, उमीद है आपके लिए ये वीडियो काफी helpful साबित हो रहे होंगे, आप इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, और अगर अब तक मेरे चैलों को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें, और बैल आइकन क है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा अब्रिवेशन पैक में पूछ ली जाते हैं, तो C-A-R, C-A-R को C-R-A-R भी कभी कभी पूछ लेते हैं, ठीक है ना, बात एक ही होती है, इसका मतलब बता है capital adequacy ratio, ठीक है ना, और जब C-R-A-R आता है, तो इसका मतलब बता है, तो इसक capital to risk asset ratio, ठीक है ना, capital to risk asset ratio, ठीक है ना, इसका मतलब है कि, मतलब कि, जनलली ये banking regulators होते हैं, वो इसका use किसने करते हैं, इसके ये पता चल जाता है, कि, मतलब capital to risk asset ratio, मतलब जैसे कि, C-A-R का मतलब कि capital, जो बैंक के पाफ capital है, अपां, उसने कितने advances, ऐसे risk assets, जो एसके, ठीक ह कि, जैसे होते हैं, कि उसने loan दे रखा है, तो कुछ loan risk हो जाते हैं, तो इस ratio से, banking regulator ये पता कर पाते हैं, कि, जो bank है, वो अपने losses को sustain कर पाएगा, या नहीं कर पाएगा, ठीक है ना, तो C-A-R, capital to risk asset ratio, clear, आगे बात करते हैं, जैसे largest public sector bank जो इंडिया का है, वो SBI है, ठीक ह आगे बात करते हैं, जैसे कि, गौर्मेंट की जो share holdings होती है, वो किसी भी public sector bank में 51% से नीचे नहीं हो सकती, अगर 51% से नीचे हो जाएगी, तो वो private sector में चला जाएगा, ठीक है ना, तो government share holding cannot be below 51% in public sector banks, clear, ठीक है, आगे बात करते हैं, जैसे कि, कुछ abbreviation, फिर से जैसे PIN, पिन होता है, जैसे हमार ATM का पिन हमने यूस किया, पिन, पिन का फिल फॉर्म क्या होता है, पिन का फिल फॉर्म होता है, परस्नल आइटिफिकेशन नंबर, ठीक है, परस्नल आइटिफिकेशन नंबर, पिन, पिन का फिल फॉर्म, ATM, जैसे होता है, जैसे कई लोग बोलता है इन टाइम मनी तो इसका ऐसे बना दिया गया है अधर सकेंवर्वाइस एट्यम का फुल पाउब होता है भुलिवाद पर नाक्त के सब्सक्राइब पर के ओर ये खुंट पर ये नाक्त के काफ़ से इंडियन अठीड जिस्टम कोड में मनी एक अपाउट ते दूसरे काउट पर टांसफर करते हैं तो जैसे न, EFT वगरा केत्व या रटीज़ केत्व करता है तो उसके लिए IFSC code की जोद होती है तो IFSC जो code होता है यह 11 इसमें लेटर्स होता है मताद अलफा नियूमरीग code है ये अलफा नियूमरीग code और 11 characters ठीक है ना 11 characters होता है है यो की Elpha Neum턱 होते हैं GTA जो की वे बैंट का नाम रिपेजेंड करते हैं तो फिर्स पोर्चे वो आउम wizard होते हैं एक स्क्री ना अन्य किल सब्याता है चोब a.ट जो 5th character होता है, वो 0 होता है, ठीक है न, 0 होता है, 5th character जो होता है, 0 होता है, और जो last 6 होते हैं, last 6 characters, वो numbers होते हैं, फिर से numbers होते हैं, ठीक है न, यानि कि first 4 के बास 7 जो होते हैं, last 7 जो characters होते हैं, वो numbers होते हैं, उस पर जो first number जो represent करता है वो 0 होता है, और जो last 6 होते हैं, वो नमबस क्या represent करता हैं, वो branch code represent करते हैं एक पर हम फिरसे बता देता हूँ कि जो IFSC code होता हूँ 11 characters का alpha numeric code होता है जिसने first 4 letters जो हता है, वो bank का नाम को represent करते है जो fifth character होता है उसको zero रखा जाता है और जो last case 6 होते हैं, वो numbers होते हैं, और वो numbers जो होते हैं, किसको represent करते हैं, branch code को represent करते हैं आगे बात करते हैं जिसे NEFT भी, N-E-F-T, जैसे money transfer करने के लिए या तो हम NEFT का यूज़ करते हैं, या RTGS का यूज़ करते हैं तो NEFT को जोते है, National Electronic Fund Transfer, ठीक है न, National Electronic Fund Transfer, तो NEFT में minimum कोई limit नहीं होती और maximum amount की भी कोई limit नहीं होती, मतलब ये कोई limit नहीं है कि आप minimum इतना amount आपको transfer करना ही पड़ेगा, या maximum इससे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, ऐसी कोई limit नहीं होती, ठीक है, आप चाहें तो 1 रुप्या या भी transfer कर सकते है, NEFT के थूरू, तो minimum की कम से कम बन्दफ की कोई limit नहीं होती है, और maximum नहीं होती है, लेकिन हाँ, एक बात और है कि NEFT के इसमें, पर transaction में आप 10 लाग रुपे से ज्यादा transfer नहीं कर सकते हैं, एक बार में 10 लाग से ज्यादा transfer नहीं कर सकते हैं, अगर आपक 10 लाग से जादे ही transfer करने पढ़ेंगे, तो आप NEFT के थूरू नहीं कर पाएंगे, ठीक है न, दूसरी चीज होती है, आप जैसे RTGS, RTGS का मता होता है, real time gross settlement, तो real time gross settlement में क्या होता है, minimum limit उसकी होती है, 2 लाग, 2 लाग से कम आप RTGS नहीं कर पाएंगे, अगर आपको 2 लाग से कितना भी उससे करा सकते हो, clear है बाते, तो NEFT और RTGS का difference यह है, कि NEFT में minimum कोई limit नहीं है, और नहीं उसकी upper limit है, लेकिन NEFT के case में आप एक बार में 10 लाग से जादा transfer नहीं करा सकते, और RTGS के case में minimum limit जो हो 2 लाग है, लेकिन कोई upper limit उसकी fix नहीं है, दूसरी चीज है कि NEFT से प पहुंच जाने चाहिए, लेकिन फिर भी उसका maximum time है कि दो गंटे के अंदर अंदर तो beneficiary के account में money credit हो ही जानी चाहिए, otherwise वो पैसे immediate हो जाती है, तभी उसको real time gross settlement मोलते है, इधर आपने RTGS करवाया, उधर beneficiary के account में money transfer हो गई, जबकि NEFT के case में time ज्यादा लगता है, दूसर तो RTGS करा रबड़ेगा, नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, आप 3 लाग रुपे BIM NEFT के दुरू transfer करवा सकते हैं, बस बात हीए कि थोड़ा सा time लग जाता है, clear, आगे बढ़ते हैं, अब जैसे RTGS और NEFT जब आप कराते हैं, तो आपको एक UTR नमबर मिलता है, UTR नमबर का मतल जिसको आपने पैसा बेजा है, उसके अकॉंड में ग्रेट नहीं हुआ, तो फिर जब आप इंक्वारी करते हैं, तो बैंक आप से पूछता है कि UTR नमबर क्या था, ठीक है ना, तो उस नमबर के दुरू आपको पता चल जाता है कि हुआ गया, वह भनी क्यों नहीं ट्रां क्यों गारी का खान, तो नहीं ट्रां पने उसके जाता है कि येक्शन आपिस बात मात क्या है, अगया, झाहुआ कै, तो आइन ग्रेट का इस पता या, वह कुंड शला पता हैte है, निल कापलस्फर मत्वा वोते हैं, संदृ निल निल फान मत्रा है, निल मतल Kern nominal effective exchange rate इसका क्या मतना होता है कि जैसे कि कि कुसी कंट्री की currency का weighted average निकाल देते हैं multiple foreign currency इसके साथ टिक है एक तो होता है कि जैसे कि तो लेकिन जब हमें इंडियन लुकीरिय की एक वैल्यू निकाल लई हैं, कई सारी ग्राशिस के साथ एक साथ तो वेटर्ग के अबरेज निकाला जाता है यसे ज़से तो किसी भी country की currency का कई सारी foreign currencies के साथ जो weighted average निकलता है उसे बूलता है nominal effective exchange rate ठीक है next है IRR, IRR का full form होता है internal rate of return, internal rate of return जैसे कि कोई किसी भी investor को अपने investment पे जो money return मिली है वो होती है internal rate of return ठीक है next बात करते है जैसे कि हम एक होती है teaser rate teaser rate teaser rate जैसे कि teaser rate actual में क्या होती कि जैसे कि अभी भी कोई bank क्या करते है कि एक introductory period के लिए rate of interest को अपने जैसे advertisement होता है इस तरीकरती किया जाता है कि जैसे customer ज्यादा से ज्यादा attract home किसी भी चीज प्रोड़क्त के लिए तो bank क्या करते है कि ऐसे करते हैं teaser loan teaser loan announce करते है जैसे कि teaser loan जैसे कि home loan है उन्होंने announce कि कि initial stage में teaser rate में क्या होता है कि initial stage में जो होती है stage में loan का जो rate of interest होता है वो कम होता है लेकिन बाद में धीरे धीरे वो rate of interest बढ़ जाता है करता है में आपसे ठीक है next time मारे पास IRDA इड़ा IRDA अधा जो नेशनल यह जो insurance companies होती है उनको जो regulate करती है body उसे बोलता है IRDA Insurance Regulatory Insurance Regulatory Development Authority Insurance Regulatory Development Authority Insurance Regulatory Development Authority उसे बोलते है IRDA ठीक है इसका जो headquarter है वो है थादराबाद में है यहाँ रखना बाद Headquarter of IDA जो है वो कहां पर है थादराबाद पूल किते हैं कहीं बहुत है कि IDA रख़टर कहां पर है थादराबाद में है LAF LAF का पुल फार्म होता है लिक्वीड FACILITY LAF क्या होता है यह FACILITY इससे क्या पायता होता है कि जो RBI जो है MONETARY पालिसी में इस चीज को यूज करता है मतला सिर्फ लिक्वीड एजस्टमेंट फैसिलिटी जो आरबेई यह देता है MONETARY पालिसी में इस ही के THROUGH तो वो आरब इसे लोन ले लेते हैं तुर रैपो मैंने आपको बताया था अपने पहले वीडियो में और जब उनके पास एक्सेस हो जाता है तो वो आरब इमें जमा करा देते हैं तुर रिवर्स रैपो ठीक है ना तो यह लिक्विट एजिस्ट्पेंट फैसलिटिक के कारण तो यह बहुत कि आधे के सभक झitterे लएक्स को में कंणाया से लौन लेते हैं या अपने एक्सस मैंनी पाइब एवे में पोसिट कर देथे हैं ठीक है नेक्स है पैन नंबर होता है जैसे आपने अब्गा पैन का इस्धाण होरे ना पर्मानें थिसयोर नancia नंबर नंब़र 10 जो होता है 10 characters का alpha numeric code होता है 10 characters का alpha numeric code alpha numeric code alpha numeric code मतला कि कुछ alphabets होंगे और कुछ number होंगे इसमें जो होता है first four characters जो होता है वो होता है alphabets ठीक है फिर next five जो होता है वो होता है numbers और जो last होता है tenth वो होता है alphabets ठीक है तो क्या होता है permanent account number जो कि 10 characters का alpha numeric code होता है जिसमें first four letter first five letters first five first five जो होता है वो alphabets होता है और next four numbers होता है ठीक है ना फिले कर देते हैं first five जो होता है alphabets होता है और next four numbers होता है और last जो होता है वो फिर से alphabet होता है ठीक है आगी बढ़ता है आगे है CASA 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 मतलब current account saving account यह क्या होता कि यह CASA का मतलब होता कि deposit in current account and saving account divided by total deposit ठीक है ना that means कि ratio of deposit in current and saving account to its total deposit ठीक है यह क्या है CASA का मतलब होता है current account saving account ठीक है ना जिसका जो मतलब होता है ratio होता है deposit in current account plus saving account two banks total deposit ठीक है ना CASA next आता है मारे पस BIFR अब देखो BIFR BIFR का full form गुंपाने पास होता है board for industrial and financial reconstruction board for industrial and financial reconstruction board for industrial and financial reconstruction international financial reporting standards okay IFRS international financial reporting standards next time आता FRBM FRBM का full form गोता है fiscal responsibility and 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 budget management fiscal responsibility and budget management FRBM next आता है मारे पस FINO and operations and ठीक है किनो financial investment network and operations clear next time आता है मारे पास SC AR DB तो यह है state cooperative agriculture and and rural development bank okay SC AR DB state cooperative agriculture and rural development clear क्लियर आगे बात करते हैं CBS देखतो है जैसे कि banking system सारा का सारा CBS है कहते हैं हमारी ब्रांच CBS ब्रांच CBS ब्रांच CBS का full form होता है Core Banking Solutions क्लिकर आपको कर पैंकिंग solution EMI हर चीज EMI पर अबिलेबल है आशकल मार्केट पर तो ज्यादातार आप बोल नहीं है कि easy monthly installment easy monthly installment तो बस normal बोल चल में आप बोल रहो actual meaning होता है equated equated monthly installment next time GDR GDR होता है Global Depository Reserves Global Depository Global Depository Reserves आप आप इसके वीडियो में हमके वाल इती ही बात करेंगे उमीद है यह वीडियो आपके लिए काफी हलफुल होगा एक बार आप इनको जरूरू से लर्ण कर लेना क्योंकि एक्जाम में अब्रिवेशन बहुत उचे जाता है banking से लिए ठीक है न इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और धंक से पड़ें अभी मैं दो तीन वीडियो बैंकिंग अवैनर्स के आपके लिए और बना के लिए होगा और एक बार मैं फिर से बोलतेता हूँ कि जिन्होंने अभी पहले वाले वीडियो नहीं देखें रैंकिंग अवैनर्स से लिखेंड तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बाउस में उन दोने वीडियो का लिंग डाल दूगा ठीके न अगर अभी तक चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्स्राइब जरूर करें और बैल आइफ इनको भी दबा दें जल्दी एक अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें